तो दोस्तों KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत का एक बाघ है जिसका नाम है सीवन। इसने कह सकते हैं कि भारत के 1300 किलोमीटर की दूरी को पैदल तय किया है। क्यों किया है इसके बारे में हम बात करेंगे कि क्यों इतना चर्चा का विषय है, क्या इसके ऐसी कमी है जिसके कारण से ये जो बाघ है ये 1300 किलोमीटर की दूरी तय कर चुका, वो भी कम से कम समय मात्र पाँच महीने के समय में कह सकते हैं कि 1300 किलोमीटर की दूरी तय कर लिया है। क्या ऐसे कारण बन सकते हैं कि जिसके कारण से ऐसी जो उपयुक्त चाहे वो कह सकते हैं कि अनुकूल क्षेत्र नहीं मिला है या शिकार कह सकते हैं इसका नहीं हो पा रहा, इसके कारण से ये कह सकते हैं कि भारत के 1300 किलोमीटर की लंबी दूरी तय कर चुका है। तो चलिए मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि ये जो बाघ है ये कैसे आपको पता चला है कि ये 1300 किलोमीटर की जो दूरी है तय किया है, क्योंकि आप तो सोच रहे होंगे यार क्या इससे सिस्टम है जिसके माध्यम से ये तय किया है या कैसे पता चला है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इमेज दिखाना चाहता हूँ। तो ये है बाघ, इसका नाम है सी वन। समझिएगा नाम जैसे होता ना कि सी वन सी टू, तो ऐसा नाम रखा जाता है, जानवरों का नाम रखा जाता है। तो ये कह सकते हैं कि महाराष्ट्र के, ये समझिएगा महाराष्ट्र का एक वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसका नाम है टिप्पेश्वर। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि टिप्पेश्वर वन्य जीव अभ्यारण्य से ये जो बाघ है ये निकला और कह सकते हैं कि महाराष्ट्र के सात जिलों से घूमते घूमते तेलंगाना राज्य से पहुंचा और वापस कह सकते हैं कि आज महाराष्ट्र के एक अन्य कह सकते हैं कि वन्यजीव अभ्यारण्य में आ चुका है। और कह सकते हैं कि जो विशेषज्ञ हैं, जो वन्यजीव अभ्यारण्य के कह सकते हैं कि जो रखवाले होते हैं, जो कह सकते हैं उसकी देखरेख करते हैं, उन्होंने संभावना जताई है कि जल्द ही हम इसको खो देंगे। क्यों खो देंगे? क्योंकि इसके जो गले में जो कह सकते हैं कि पट्टा लगा है, क्योंकि वहाँ पे वो जो नापने वाला कह सकते हैं कि पैमाना लगा है, वो कहीं ना कहीं कह सकते हैं उसमें जो बैटरी होती है उसकी चार्जिंग कह सकते हैं कि अस्सी परसेंट ख़त्म हो चुकी है और जैसे ही बीस परसेंट और बचा है अगर ख़त्म होगी और उसको अगर नहीं कोई खोज पाए या कह सकते हैं कि क्योंकि अभी ट्रैकिंग है अगर वो पा जाते हैं, क्योंकि रात में ही ये जो बाघ है ये अपनी जो दूरी है वो तय करता है और दिन में कहीं ना कहीं छुप के जाता है, क्योंकि रास्ते में कह सकते हैं कई बार आदमियों से इस तरह से झड़प हो गई है, कई जानवरों से झड़प हो गई, इसी के कारण से ये दिन में यात्रा नहीं करता है और रात में ही सिर्फ कह सकते हैं कि चलता है। और मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि मात्र पाँच महीने के अंदर इसको पाँच हज़ार बार ट्रैक कर लिए कर किया जा चुका है। हर घंटे कह सकते हैं कि जो विशेषज्ञ हैं वो इसको ट्रैक करते हैं कि कहाँ पे है और क्या क्या कर रहा है, इसके बारे में लोग हमेशा जानकारी प्राप्त करते हैं। लेकिन यही कहा गया है कि अस्सी परसेंट जो चार्जिंग है वो ख़त्म हो चुकी है इस बैटरी की, मात्र बीस परसेंट बचा है। अगर इसको हम इससे पहले नहीं पकड़ पाएंगे या नज़दीकी जो अभ्यारण्य इसके आसपास पकड़ता पड़ता है वहाँ पे अगर नहीं पकड़ पाएंगे तो कहीं ना कहीं हम इसे खो देंगे। और जो भी हमारी कह सकते हैं कि जो रिसर्च हो रही है या कह सकते हैं कि ये जिसके कारण से इतना कह सकते हैं कि लंबी दूरी तेरह सौ किलोमीटर तय कर रहा है, ये हम नहीं जान पाएंगे कि कैसा इसके लिए माहौल चाहिए या शिकार की क्या प्रॉब्लम आ रही है और क्या समस्याएं रही जिसको हम आगे से आगे उसको सॉल्व कर पाएंगे। तो मैं सबसे पहले और इमेज आपको दिखाना चाहता हूँ जिससे और क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस इमेज में थोड़ा सा और मैं बड़ा कर रहा हूँ जिससे और थोड़ा सा क्लियर होने वाला है।
ये देख सकते हैं, ये इसके गले में कह सकते हैं इस तरह से ये पट्टा लगाया गया है। इसी में कह सकते हैं कि वो लगाया गया है मीटर की कैसे मापा जाएगा कि वो कितनी दूरी चल रहा है और कहाँ पे है, तो ट्रैकिंग सिस्टम इसी के गले में लगाया गया है। तो और मैं आपको इमेज दिखाना चाहता हूँ जो जहाँ से ये कह सकते हैं कि इसने शुरुआत किया है, जो महाराष्ट्र का टिपेश्वर जो वन्यजीव अभ्यारण्य है, जहाँ से इसने दूरी तय करने की शुरू की है। और ये कह सकते हैं कि किसी को पता नहीं था कि ये बाहर निकलने वाला, क्योंकि उस समय जब ये निकला था कह सकते हैं कि जून के महीने के लगभग निकला हुआ था, तब उस समय कह सकते हैं कि यहाँ का जो वन्यजीव अभ्यारण्य है टिपेश्वर का, वहाँ का माहौल सही नहीं था, क्योंकि ऐसे समय वर्षा या शिकार की समस्याएं या जो कह सकते हैं कि आज के समय में जो जंगल है कैसे जो इनको रहने का स्थान होता है वो कहीं ना कहीं छोटा हो चुका है और जो शिकार की स्थिति है वो भी गड़बड़ हो चुकी है। इसी कारण से ये इस कह सकते हैं कि रास्ते को भटक चुका है। और कह सकते हैं कि इस तरह से महाराष्ट्र के सात जिलों से होते होते कह सकते हैं कि तेलंगाना के राज्य में जाके पहुँचा और वहाँ से फिर वापस महाराष्ट्र के एक अन्य वन्यजीव अभ्यारण्य में आ चुका है। तो ये कह सकते हैं कि मैपिंग है जिसके माध्यम से उसको ट्रैक किया गया है, देखा गया कि कैसे कैसे ये यहाँ से आगे पीछे गया। तो मैं आपको थोड़ा सा कह सकते हैं कि और इमेज आपको क्लियर करना चाहता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है आपका टिपेश्वर कह सकते हैं कि वाइल्ड कह सकते हैं कि सेंचुरी ये कहाँ पे है, ये कह सकते हैं कि महाराष्ट्र में है, बहुत ही कह सकते हैं कि फेमस है। यहाँ पे जो बाघ पाए जाते हैं। तो इस तरह देखिए ये जो रास्ता बना हुआ है कह सकते हैं कि ये वाला पीला वाला साइड, इस तरह से ये इस तरह से आते आते आज कह सकते हैं कि दोबारा कह सकते हैं कि वापस कह सकते हैं कि महाराष्ट्र में आ चुका है। तो ये इसकी कह सकते हैं कि जो ट्रैकिंग है सिस्टम है उसको ट्रैक किया गया है। ये अपना जो रास्ता तय किया है कैसे कैसे किया है, तो ये खेतों के माध्यम से कभी कभी पानी में भी चलना पड़ा है, राजमार्ग या पड़ोसी राज्य से भी गुजरना पड़ा है। इंसान से भी कई बार झड़प हुई है, दो से तीन इंसान कह सकते हैं कि इसके बीच में कह सकते हैं कि घायल भी हो चुके हैं, लेकिन किसी के कह सकते हैं कि मरने की या मौत होने की किसी की खबर नहीं है। लेकिन दो से तीन इंसान जो है रास्ते में कई बार झड़प हो चुकी है। कई ऐसे जानवर हैं और जानवरों को ही अपना शिकार बनाता था, जो जैसे कह सकते हैं कि जंगली सुअर होते हैं उनको कह सकते हैं कि अपना शिकार बनाता था, या जो मवेशी होते हैं उनको भी अपना शिकार बना के ये इसके माध्यम से चलता था। और ये आप सोच रहे होंगे कि ये कॉलर कब बांधा गया, तो कॉलर जो कह सकते हैं कि इसके जो गले में बांधा गया था ये फरवरी में ही बांध दिया गया था। और इसके बारे में ही कह सकते हैं कि फरवरी में कह सकते हैं जो बड़े-बड़े जो कह सकते हैं कि वन्यजीव अभ्यारण्य है वहाँ पे लोगों को रिसर्च करने के लिए पता किया जाता है कि कितने लोग हैं, क्योंकि बाघों की संख्या आपको पता होगा कि भारत में प्रति वर्ष बढ़ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं जो रहने का स्थान है, चाहे वो जंगल है कह सकते हैं कि जहाँ पे ये रहते हैं, वो कहीं ना कहीं कम हो रहा। और जो इनका शिकार होता है, क्योंकि इनके कह सकते हैं कि शिकार के लिए जो बाघ होते हैं उनके लिए निर्धारित होता है कि इतने क्षेत्र में इतना जगह इनके लिए है और इतने कह सकते हैं कि शिकार होने चाहिए। लेकिन आज के समय में भारत में उतना शिकार नहीं। कहा यह गया है कि जो बाघ के रहने का स्थान होता है उसके कह सकते हैं कि चारों ओर मिला के पाँच हज़ार कह सकते हैं कि छोटे जानवर होने चाहिए जिसका ये कह सकते हैं कि अपना भोजन कर पाए। लेकिन आज के समय में आज जो जंगल छोटे हो गए या इतने कह सकते हैं कि जो प्रजनन दर है, जो कह सकते हैं कि छोटे छोटे जानवर होते हैं उनकी प्रजनन दर जो है कम हो गई, इसी कारण से इनका जो शिकार होता है वो कहीं ना कहीं ख़राब हो चुका है, चाहे वो मौसम को लेके हो, हर प्रकार से जो समस्या है। इसी कारण से ये जो बाघ है इतनी कह सकते हैं कि लंबी दूरी अपने शिकार के कारण ही कह सकते हैं कि शिकार की खोज में और अपने अनुकूल क्षेत्र को और अपने साथी को खोजने के लिए ये रास्ते में निकला हुआ था।
आपको और नीचे यहाँ पे दिखा दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं वही लिखा गया है कि यहाँ पे सात जिलों और पड़ोसी राज्यों की यात्रा किया, इसका नाम है सीवन रखा गया है। और कल आप कह सकते हैं कि ये इसे आप न्यूज़पेपर भी पढ़ सकते हैं, किसी भी न्यूज़पेपर में आप देखेंगे इसके बारे में ज़रूर दिया होगा, क्योंकि ये अभी मात्र कह सकते हैं कि ढाई वर्ष का ये कह सकते हैं कि छोटे बच्चे के रूप में ही है और इसने पाँच महीने में तेरह सौ किलोमीटर की दूरी तय की। वो भी कह सकते हैं कि भारत में पहली बार ऐसा कोई बाघ है जो इतनी लंबी दूरी की यात्रा को तय किया। क्यों किया है? सिर्फ यही कारण है, विशेषज्ञों की यही कह सकते हैं कि अनुमान लगाया है कि वो अनुकूल क्षेत्र उनको नहीं मिल रहा है और शिकार कह सकते हैं शिकार की कमी हो गई है, या साथी को कह सकते हैं कि साथी को तलाश में खोज रहा है। और कह सकते हैं इस तरह से जो समस्याएं आ रही हैं, जो जंगल कह सकते हैं कम हो रहे हैं, इस कहीं ना कहीं इनके ये कह सकते हैं कि इस तरह से खोजने या घूमने के तरीके बन चुके हैं। तो जैसे ही कह सकते हैं कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूँगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD classes की ओर से धन्यवाद।